गुड इवनिंग मेरे प्यारे बागवान साथियों। तो आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूँ कि हमें Grafting के लिए नाइफ़ का सही इस्तेमाल कैसे करना है। तो सबसे पहले आप देखें, ये चाकू ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, लगभग छः सौ रुपये की इसकी कॉस्ट है। और इसकी खासियत यह है कि इसको बार-बार तेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अब इसके सिस्टम को मैं आपको बताता हूँ, इसका सिस्टम क्या है। जैसे छोटी पार्टियाँ होती है तो उसके लिए इसका इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहले आप देखिए पीछे से, बैक साइड से, तो ये यहाँ से काफ़ी मोटा है सेंटर में से, और आगे से तो आप देख ही रहे हैं, नीचे से ये काफ़ी शार्प भी है और पीछे से यह मोटा है। आप देख सकते हैं पीछे से ये सेंटर में से काफ़ी मोटा है, जिसका जो ड्रॉबैक क्या है, अगर हम बीच में से पाल्टी में कट लगाते हैं या कलम में कट लगाते हैं तो हमारी पाल्टी अपोजिट साइड फट जाएगी। अपोजिट साइड यानी कि जिस तरफ हम उसको कट लगाना चाहते हैं तो उस तरफ को नहीं बल्कि दूसरी तरफ फट जाएगी। यह इसका ड्रॉबैक है। और फिर यहाँ से हमें इसको आ, कट लगाने के लिए इस्तेमाल नहीं करना है, यहाँ से बीच में से इसको हमें इस्तेमाल करना है पाल्टी को छिलने के लिए और कलम को छिलने के लिए, जो बीच में से इसका मोटा वाला भाग है, यहाँ से हमें इसको यूज़ करना है छिलाई के लिए। और अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, बीच में से आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ ये जहाँ ये चोंच जैसी दिख रही है ना, तोते की जैसे चोंच हो, चोंच होती है उस तरह से इसमें यहाँ पर एक चोंच है। तो यहाँ से ये मोटा नहीं है, बिल्कुल ऊपर से इसको बिल, इसको बिल्कुल पतला सा किया गया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल पतला इसको किया गया है ऊपर से, देख सकते हैं। तो आगे से इसका इस्तेमाल कैसे करना है, ये तो मैंने बीच का बताया। अब आगे से जहाँ से ये ऊपर से चोंच बना रखी ना, तोते के जैसी चोंच, तो यहाँ से जो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं कलम में कट लगाने के लिए। अब बीच में से जब हम कलम में कट्स लगाते हैं ना, उसके लिए इसका आगे से ही इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पर ये चोंच की चोंच है, क्योंकि ये ऊपर से पतला कर रखा है। अगर ऊपर से ये मोटा होता तो यह भी हमारी कलम को अपोजिट साइड फाड़ देता, यानी कि जहाँ हमें कट नहीं लगाना है वहाँ भी कट लग जाएगा। तो, तो ये फ़ायदा है यहाँ से, इसलिए इसको यहाँ से पतला किया गया है ताकि हमारी कलम है दूसरी साइड को ना फटे, अपोजिट साइड हमारी कलम नहीं फटे। और फिर आगे आप देख सकते हैं बिल्कुल एक चोंच जैसी बनाई गई है, बहुत पतली सी, ये देखिए चोंच जैसी बिल्कुल पतली, आगे नोक बिल्कुल तेज शार्प आगे बनाया गया है, आप यहाँ देख सकते हैं ये ये। अब इसका इस्तेमाल हमें किस काम में करना है, ये तो मैंने पहले बीच वाला बताया, फिर इसके बाद जहाँ ये ऊपर को एक यहाँ पर ऊपर को नोक जैसी बना रखी है, इसका इस्तेमाल बताया। अब अगला इस्तेमाल, ये बिल्कुल पतली सी आगे को बना रखी है, ये चोंच, जैसे तोते की फिर आगे वाली चोंच होती है जो आगे आ, कोई भोजन उठाने के लिए होती है या फिर छेद करने के लिए होती है, वैसे ही इसमें आगे चोंच बनाई गई है ये। अब इसका क्या इस्तेमाल है? अब इसका इस्तेमाल है जब हम स्ट्रेप Grafting करते हैं। स्ट्रेप Grafting माने तो सब स्ट्रेप Grafting उन पार्टी में की जाती है जो कि एक इंच से मोटी होती है, उसमें स्ट्रेप Grafting की जाती है, या फिर उसमें बार्क Grafting भी की जाती है, जिसका बाहर से उसकी बार्क को उखाड़ करके वहाँ पर कलम को इंसर्ट किया जाता है। तो उस बार्क को यानी कि उस छिलके को साइड से ऐसे कट मारने के लिए या साइड से इस तरीके से उस छिलके को उखाड़ने के लिए इस चोंच का इस्तेमाल किया जाता है। अब तीन तरह से यूज़ कर सकते हैं, बीच में से पाल्टी को छीलने के लिए, और जो ये थोड़ा आगे वाला हिस्सा है ऊपर वाला, जैसे मोर के जैसी ऊपर को होती है, जैसे मुर्गे में भी ऊपर को ऐसे होती है ऊपर की तरफ, उस तरह से ये डिज़ाइन दिया गया है और पतला बनाया गया है। ये कलम में कट लगाने के लिए और कलम को छीलने, पाल्टी में कट लगाने के लिए, कट्स लगाने के लिए, और आगे वाला वार Grafting, स्ट्रेप Grafting के लिए। दूसरा नाइफ है, ये पतला है, इसकी ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, यह डेढ़ सौ रुपये के आसपास का चाकू है। और इसका जो हम इस्तेमाल है ये हर काम में यूज़ इसको कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हम पतली पाल्टी को छील सकते हैं, मोटी पाल्टी को इसको नहीं, हम इससे हम नहीं छील सकते हैं, क्योंकि थोड़ा सा ये बेंड हो जाता है, क्योंकि ये पीछे से भी आ, मोटा नहीं है, आगे से भी थोड़ा शार्प है, पर फिर इसका जो ड्रॉबैक है इसको बार बार हमें शार्प करना पड़ता है, तेज़ करने की इसको ज़रूरत पड़ती है। तो इसको हर काम में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा वीक है, मुड़ जाता है, तो मोटी पाल्टी को इससे नहीं छील सकते हैं। तो इससे आप कलम भी बना सकते हैं, कलम में कट्स लगा सकते हैं, पाल्टी में कट्स लगा सकते हैं, क्योंकि ये आगे से आ, पतली है और पीछे से भी थोड़ी पतली है, क्योंकि इससे अपोजिट साइड आपकी कलम भी नहीं फटेगी और पाल्टी भी नहीं फटेगी कलम आ, कट्स लगाते टाइम। और फिर आप आगे देख रहे हैं ये बिल्कुल पतला, ये पतली सी ढाल इसमें है, नीचे को आप देख सकते हैं, नीचे को ये ढाल है, आगे बिल्कुल पतली सी चोंच इसमें है। तो आगे से इसका इस्तेमाल किस काम में लाया जाता है? आगे से जो इसका इस्तेमाल है हमें स्ट्रेप Grafting के लिए ही करना है। जब स्ट्रेप Grafting में ये वार्क उखड़, इसकी जो छिलका इस तरीके से उखाड़ा जाता है तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है छिलके के लिए, और वहाँ पर फिर कलम को इंसर्ट किया जाता है, जो एक इंच से मोटी पाल्टी होती है, तो उसमें ही स्ट्रेप Grafting का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कैसे इसको यूज़ करना है। तो जल्दी फटाफट से हम पाल्टी में कट्स लगा देते हैं, इसको साइड में रख दिया। अब इस चाकू को यूज़ करते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा मोटा है, क्योंकि ये बेंड नहीं होगा, तो छीलने के लिए हम बीच में से मैं इसका इस्तेमाल करूँगा, जहाँ से मोटा है यहाँ से छिलाई मैं करूँगा इसके माध्यम से। तो ये बिल्कुल भी बेंड नहीं होता। ये देखिए एकदम से एक ही घस्से में भी बिल्कुल तैयार हो जाती है। अब पाल्टी में नीचे को कट लगाना है। अब इस चाकू के माध्यम से कहाँ से कट लगाना है? अगर बीच में से लगाऊँगा तो ये पाल्टी हर किधर को फट जाएगी, कलम लगाने में दिक्कत आएगी। अब जो ये अगला हिस्सा है पतले वाला, तो ज़्यादा मोटी पाल्टी में तो नहीं लगा पाएगा क्योंकि काफ़ी छोट कम एरिया है इसका, काफ़ी कम एरिया है। आप जैसे आप देख पा रहे हैं कट लगाने के लिए काफ़ी कम एरिया इसमें दिया गया है, छोटा चाकू है, नाइफ है। तो पतली पाल्टी में आप इजीली लगा सकते हैं, ज़्यादा मोटी नहीं है, मीडियम सी पाल्टी है, वैसे कम भी नहीं है। तो यहाँ से ही इसमें कट्स लगाना है ऐसे, ये देखिए। तो फिर इस तरीके से कट्स इसमें लग गया, ये आराम से बस लग गया। फिर ऊपर से इसको कट कर देते हैं। अब कलम की बात आती है। अब ये कलम है, ये जेड वन है। जैसे कि आप सभी को पता है जेड वन काफ़ी फेमस है, काफ़ी अच्छा साइज़ बनता है जेड वन का। सीडलिंग के ऊपर विशेषकर काफ़ी अच्छा साइज़ बनता है, एम नाइन के ऊपर तो बनता ही है, सीडलिंग के ऊपर भी काफ़ी अच्छा खासा साइज़ देखने को मिलता है। अब छीलने के लिए मैं इसको बीच में से यूज़ कर सकता हूँ, थोड़ा सा आगे से भी छील लेता हूँ, क्योंकि कलम का जो ये हिस्सा होता है बीच में आप देख रहे हैं स्पेस स्पेस का, तो यहाँ यहाँ तक है, ये आगे से मैंने छील दिया है। तो यहाँ से हमें कलम उठानी है। अब बीच में से तो नहीं उठा पाऊँगा क्योंकि ये हिस्सा मोटा है, ये फाड़ देगा हर किधर को, आगे से उठानी पड़ेगी। अब आगे का जो मैं हिस्सा है इसका कलम में कट्स लगाने के लिए यूज़ करूँगा। अब आप जैसे देखें, यहाँ से मैं इसको ये यहाँ से उठाता हूँ कलम को, धीरे धीरे से फंसाया, अगला हिस्सा धीरे धीरे से ऐसे, और ये मेरी कलम रेडी हो गई। अब इसको इसमें इंसर्ट करते हैं। कलम भी मेरी काफ़ी अच्छे से बन गई और इसमें सेट भी हो गई है, काफ़ी अच्छे से सेट भी हो गई है ये एकदम से ये। तो अब इसमें रैपिंग का काम करना है, वो मैंने काफ़ी वीडियोस में बता रखा है कैसे इसको रैप किया जाता है। तो अगली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि कलम के फेल होने के क्या-क्या रीज़न होते हैं, क्यों हमारी कलम फेल होती है, उसके विषय में एक वीडियो।